आइए दोस्तों इस प्रॉब्लम की अंडरस्टैंड लेते हैं। यहाँ पर हमें इवेल्युएट करने को बोला है, तो टू प्रॉब्लम हमें यहाँ पे दिए हुए हैं, इनकी इवेल्युएशन करनी है। कैसे करेंगे आइए समझते हैं, इनको सॉल्व करते हैं। देखिए यहाँ पर क्या कहा गया है, देखिए यहाँ पर एक्सपोनेंट यहाँ पर माइनस में दिए हुए हैं। सबसे पहले माइनस को सॉल्व करिए और अंदर वाला जो एक्सपोनेंट है ना इसको इसको सबसे पहले सॉल्व करते हैं। कैसे करेंगे, देखिए one by three minus one है, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये क्या हो गया थ्री की पावर वन, रेसिप्रोकल का भी रेसिप्रोकल मतलब नॉर्मल नंबर। फिर माइनस करिए वन बाई फोर की पावर माइनस वन तो फोर है, फिर इसकी पावर हो गई वन, रेसिप्रोकल का भी रेसिप्रोकल, और यहाँ पे करेंगे ये हो जाता है माइनस वन। इसको टच मत करिए, ये माइनस वन आप एज it is लिख लीजिए, ठीक है। अब यहाँ देखिए थ्री की पावर वन है मतलब ये थ्री है, माइनस फोर की पावर मतलब ये फोर है, तो माइनस वन यहाँ पे आ गया, ये हो गया माइनस वन। अब देखिए यहाँ पे ज़्यादा कंफ्यूज मत होइए, सबसे पहले इसको सॉल्व करिए। सो वन बाय माइनस वन, इसकी पावर आ गई वन, क्योंकि आपने सबसे पहले ये जो रेसिप्रोकल है ना इसको सॉल्व किया। और देखिए ये क्या होगा, वन बाय माइनस वन, ये इस तरह लिखा जाएगा, is equal to ये माइनस वन ही होता है, तो यही इसका दोस्तों आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर कंफ्यूजन होती है काफ़ी, तो यहाँ पर इस स्टेप में कंफ्यूजन होती है काफ़ी। तो वन बाय वन करेंगे, तो इसीलिए मैंने बोला सबसे पहले इस माइनस वन को हैंडल करिए। तभी देखिए मैंने माइनस वन ये जो नीचे लिखा और एक्सपोनेंट वाला जो माइनस वन था ना उसको वन बनाया, रेसिप्रोकल बनाया यहाँ पे, ठीक है ना। इस तरह से मैं आंसर लेकर आया था। सेकंड पार्ट की तरफ चलते हैं। देखिए यहाँ पर भी रेसिप्रोकल की अंडरस्टैंडिंग दी हुई है, ठीक है ना। और देखिए दोनों बेस जो है वो कुछ कुछ सिमिलर से लग रहे हैं मुझे, फाइव बाई एट और एट बाई फाइव, ठीक है ना। कैसे करेंगे इसको, देखिए थोड़ी इंटेलिजेंटली इसको हैंडल करते हैं। सबसे पहले माइनस वाले जो है ना इनको हटाइए एक्सपोनेंट को, यहाँ पर करेंगे तो five by eight minus seven है, तो ये इसका रेसिप्रोकल का रेसिप्रोकल कर दीजिए, eight by five power seven हो गई, मल्टीप्लाई यहाँ पे आ जाइए eight by five minus four है, इसको रेसिप्रोकल का रेसिप्रोकल करेंगे फाइव बाई एट, ये हो जाएगा फोर, परफेक्ट। अब यहाँ पर देखिए क्या करना है हमें, इन दोनों बेस को कॉमन बनाना है, सेम बनाना है। कैसे करेंगे, कॉम्प्लेक्सिटी ना हो, ठीक है ना, कॉम्प्लेक्सिटी ना हो, आपको समझाता हूँ। एट बाई फाइव क्या है, देखिए समझिए, एट बाई फाइव को मैं कैसे लिखता हूँ, one by five by eight, reciprocal का रेसिप्रोकल, रेसिप्रोकल को अगर दोबारा रेसिप्रोकल करेंगे तो वही नंबर मिलेगा। अब यहाँ पे क्या है, इसको भी इस फॉर्म में लिख दीजिए, one by five by eight है ये, ये जो कंप्लीट है, ऊपर सेवन है, इंटू फाइव बाई एट हो गया, ये हो गया फोर। अब इससे हेल्प मुझे क्या मिली है कि मेरे को फाइव बाई एट के टर्म्स में आंसर आ गया। इसका मतलब क्या है, ये देखिए, मान लेते हैं मैं फाइव बाई एट को ए बोल देता हूँ, ठीक है, कंफ्यूजन ना हो, नंबर है, रेसिप्रोकल चल रहे हैं, इसलिए मैं इसको एट बोल देता हूँ। तो यहाँ पे क्या होगा, वन बाई ए, ये हो गया सेवन इंटू ए की पावर हो गई four is equal to one by A की पावर सेवन इंटू ए की power four is equal to A की पावर हो गई माइनस थ्री, और ए क्या है आपका फाइव बाई एट, ठीक है ना। यहाँ से देखिए ए फाइव बाई एट है, माइनस थ्री। इसको फर्दर सॉल्व करेंगे, ये क्या बनाएगा, ये बनाएगा one by five by eight की power three is equal to one by five की पावर थ्री कितना है one twenty five divide by eight की पावर थ्री कितना है पाँच सौ बारह। ये क्या हो जाएगा पाँच सौ बारह डिवाइड बाई एक सौ पच्चीस। यही दोस्तों इसका आंसर और सॉल्यूशन हो जाता है। इस तरीके से हम इसके अंडरस्टैंडिंग ले सकते हैं। तो कॉन्सेप्ट वही है, चीज़ें वही हैं, समझना है हमें किस तरह लेके जाना है और अंडरस्टैंड करना है कि जब हमें एक जैसा पैटर्न नज़र आ रहा है तो हमें किस तरीके से सेम बेस से उसको हैंडल करना है। तो इस तरीके से हमने सेम बेस बना दिया और इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया। इस तरीके से प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं और इसको समझ सकते हैं। Thank you.